वन्दे गव मातरम वन्दे गव मातरम नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूटे देशी गोवन्स इस मुईन को पूरा करने के लिए आज के वीडियो में एक साइवाल नसल की उम्दा गाये जिसमें ब्रिड के करेक्टरिक्स शांदार हैं जो देखने से आप अनुभव करेंगे कि साइवाल नसल की गाये कैसी सुन्दर और कैसी बोड़ी स्ट्रक्चर की हो सकती है वह इस वीडियो को देखकर ही आप अनुभव करेंगे अगर आज आप इस चैनल पर नहीं हैं पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर से कर लें साथ ही साथ नस्दीक दिये गए बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको रेगुलर मिलती रहे हमारी कोशिश और मुहिम है कि हम देशी गोवन्स को बढ़ावा दें इसलिए ऐसी दुरलब गाएं जो बहुत ही कम संख्या में देखने को मिलती हैं जिनमें ऐसे बोडी के क्रेक्टिक स्टिक्स शो होते हूँ यानि कि जो लक्षण है साइवाल नसल के वैस गाये के अंदर बरपूर दिखाई दे रहे हैं चोटे सींग है चोड़ा माथा और आखों के तरफ चारो तरफ वाइट कलर के यानि कि जो ब्राउन है लाइट ब्राउन कलर है उस तरह के घेरे और साथी शांदार नाभी स्लोप पीठ के अंदर पुठे की चोड़ाई काफी बेतरीन बड़े साइज का हमप सुंदर बारी जालर नुमा गलकंबल जितने भी क्रेक्टेश्टिक्स साइवाल नसल की गायों में देखने को मिलते हैं वैस अभी इस गायے में देखने को मिल रहे हैं साथी अडर का साई शेप भी काफी शांदार है थनों की बनावट और शेप काफी उमदा है इस गाये का अडर डेवलोपमेंट अभी स्टार्ट हुआ है ब्याने में अभी इसे लगबग आठ से दस दिन डिन है और फर्स्ट लेक्टेशन में इस गाये ने 14 लीटर दूद दि जा रही है जो एक अच्छी परवरिश अच्छे खानपान से संभव है यह गाये दूसरे ब्यात में हैं सेकेंड लेक्टेशन में है और ब्याने में इसे लगबग 10 दिन के आसपा सेज बचे हैं इस गाये को टीकू राम जी जो विलेज कमीनपुरा डिस्टिक श्री गंगा अगर राजस्थान के रहने वाले हैं वैसेल के लिए अवेलिबल करवा रहे हैं इनका मोबाइल नमबर है 7627058169 इन मोबाइल नमबर पर संभर करके आप इस गाये के बारे में संभूर्ण जानकाई ले सकते हैं साथी साथ इस गाये की किमत भी आपको बता दू टीकू रा करके बात कर सकते हैं आसा है जो मैंने आपको गाये दिखाई है वैं पसंद आई होगी आपको गाये कैसी लगी हमें कमेंट करके जरू से बताइएगा धन्यबाद दोस्तों